हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। देखिए convolution से रिलेटेड हम कुछ और क्वेश्चन कर रहे थे। देखिए ये उसी का नेक्स्ट पार्ट है। Consider an LTI system, LTI यानी linear time invariant system with input and output related through the equation. Input और आउटपुट के बीच में रिलेशन दे रखा। Y T equals to minus infinity to T E की power minus T minus tau x tau minus tau d tau. Impulse response S T for the system is. हमें बताना कि एस टी की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए जो सॉल्यूशन आउटपुट जो होता है, आउटपुट का ये फॉर्मूला होता है convolution में क्या होता है, minus infinity to plus infinity x tau h T minus tau d tau. ठीक है, अब देखो इस वाली इक्वेशन को कंपेयर करना शुरू करो। यहाँ पर टो की जगह टो माइनस टू है और यहाँ पे देखिए एच ऑफ टी की वैल्यू है, इसका मतलब ये सब होना चाहिए। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम क्या है, लिमिट देखो, यहाँ पे माइनस इन्फिनिटी, यहाँ माइनस इन्फिनिटी, यहाँ इन्फिनिटी है, यहाँ टी है। तो अभी देखिए सिस्टम पूरा वो नहीं है, पहले इनको रीअरेंज करना होगा। देखिए कैसे करते हैं। जो गिवन इक्वेशन है मैं उसको लिखता हूँ, minus infinity to T E की power minus T minus tau x tau minus two d tau. ठीक है, नेक्स्ट अब देखिए मैं limit infini minus infinity to plus infinity लिख सकता हूँ। कब कब लिख सकता हूँ मैं टी की जगह इन्फिनिटी, जब मैं यहाँ पे यू टी माइनस टो से को दोबारा लिख लूँ। ठीक है, ये लिमिट जो लिखी गई होगी तो ये इसी को हटा के लिखी गई होगी, इनटू बाकी का एज इट इज आएगा x tau minus two d tau. ठीक है, अगर लिमिट समझ नहीं आ रही है तो इसका इसका फॉल्ट ये क्या है, यू पहले बनाएंगे U T T plus tau, U T plus tau बनेगा इधर की तरफ, ये then U minus T tau. ठीक है, उसके बाद हम लिमिट लेंगे इसकी। अगर इस इसको बना लोगे दोबारा से तो ये लिमिट ऐसी एज इट इज उतर कर आ जाएंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, अभी यहाँ पे एक्स टो माइनस टू है, वहाँ पे क्या है केवल टो, तो हम क्या करेंगे टो माइनस टू को एज्यूम कर लेंगे, let tau minus two equals to P. ठीक है, देन क्या हो जाएगा, डी टो की वैल्यू निकाल लो यहाँ से, डी टो डी पी के इक्वल आ जाएगा, टू का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा। यहाँ इसमें देखो अब क्या चेंज आता है, टो की जगह अगर मैं माइनस इन्फिनिटी रखूंगा तो लिमिट में कोई चेंज नहीं आएगा पी की। ठीक है, प्लस इन्फिनिटी रखूंगा तब भी कोई चेंज नहीं आएगा। माइनस टी माइनस टो को तो हमने हटा दिया, टो की वैल्यू कितनी आ गई टू प्लस पी। ठीक है, तो इसकी टो की वैल्यू कितनी आ गई पी प्लस टू U T minus कितना? पी प्लस टू, ये कितना हो जाएगा? टो माइनस टू की जगह तो माना ही है, वो आ जाएगा पी देन डी टो की जगह डी पी, इतना कुछ आ गया, ठीक है। इसको थोड़ा मैं और रीअरेंज करता हूँ, देखिए, और ज़्यादा क्लियर दिखाने के लिए। इस माइनस की टी ये अंदर मल्टीप्लाई करूंगा तो इस टाइप का आएगा, एक्स पी डी पी, ठीक है। तो हमने वो पढ़ा था कि जो इंटीग्रेशन पढ़ा था वो किस पे, वेरिएबल पर, चेंज ऑफ वेरिएबल पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है। तो मैं लिमिट को दोबारा चेंज करके लिख सकता हूँ बाय चेंज ऑफ वेरिएबल, ठीक है। तो पी की जगह क्या आ जाएगा, T minus two, two minus tau X tau D tau, ठीक है, बाय चेंज ऑफ वेरिएबल। अब देखिए इस, इस इक्वेशन नंबर वन से कंपेयर करना शुरू करिए इसको। ये इक्वेशन नंबर वो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, यहाँ पे एक्स टो, एक्स टो यहाँ पे भी है, H T minus tau, H T minus tau, ठीक है। तो T minus tau, minus tau, minus tau यहाँ पर है, तो टी कितना है यहाँ पे, T minus two, T minus two, ठीक है। तो एच ऑफ टी जो आएगा कितना आएगा, ई की power minus T minus two, T minus two, tau को छोड़ देना केवल, यू टी माइनस टू। तो हमसे एच ऑफ टी की वैल्यू पहुंच गई थी जो कि आई है ई की power minus T minus two U T minus two, ठीक है। देख लीजिए कोई स्टेप अगर छूट गया हो तो। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। X T plus five convolution delta T minus seven, इसका कन्व-, अ, क्या होगा आंसर। देखिए, अम, इसको मैं एक्स वाला मान लेता हूँ, इसको एच वाला मान लेता हूँ, क्या होगा, तो H of T equals to दे रखा मुझे क्या, मैंने मान लिया let H of T equals to delta T minus seven, तो इसको एच टी माइनस टो से रिप्लेस कर दो, delta T minus tau minus seven. अब हमें क्या करना, convolution फाइंड करना किसका, X T plus five convolution delta T minus seven, तो वो क्या होता है, minus infinity to plus infinity X tau, X tau मतलब ये वाला एक्स में क्या टी की जगह क्या कर दूंगा, टो फाइव, टो पुट कर दूंगा into H T minus tau, H T minus tau कितना आया, delta T minus seven tau minus seven into D tau. बस इसको मुझे सोल्व करना है। यहाँ पे देखिए और थोड़ा और देखिए मैं और क्लियर करता हूँ इसको, हर एक मैं स्टेप को और ज़्यादा जितना ज़्यादा ओपन कर सकता हूँ वो करके दिखा रहा हूँ। Minus tau plus T minus seven करके मैं लिख लूँ, इसको लिख सकता हूँ, ठीक है। अभी मैंने एज इट इज लिख लिया इसको बस। Minus infinity to plus infinity x tau plus five delta, अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ यहाँ से कोई दिक्कत, तो कितना हो जाएगा tau minus T minus seven D tau, ठीक है। तो, अ, एक बात, अ, मैंने लिखवाए थे, डेल्टा जो होता है इवन फंक्शन होता है ना, we know delta minus T equals to delta T, ठीक है। तो ये डेल्टा, इसको अगर मैं केवल पूरे को टी मान लूँ, ठीक है, तो delta minus T equals to delta T आ जाएगा। Then minus infinity to infinity x tau plus five into delta किसने इक्वल आ गया ये, tau minus T minus seven D tau, ठीक है, इतना आ गया। नेक्स्ट और देखिए टी, अ, मैंने एक फॉर्मूला लिखाया था, we also know that, we know that अगर minus infinity to plus infinity हो x T into delta T minus T naught D T हो, तो इसकी वैल्यू क्या होती है, एक्स टी नॉट, ठीक है। अगर, अगर ये टी, ये टी नॉट की जो वैल्यू है हमारे किसके बीच में लाई कर रही है, minus infinity to plus infinity के बीच में। तो अब देखो, तो यहाँ पे हमारा टो, देखिए यहाँ पे टी जो था हमारा इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल था, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो काम टो, टो कर रहा, तो यहाँ पे टी माइनस सेवन हो जाएगा टी नॉट की वैल्यू, तो ये आ जाएगा एक्स, ठीक है। तो टी नॉट की वैल्यू यहाँ से, अ, कंपेयर करके लिखो कितनी है, T naught equals to T minus seven, तो मैं यहाँ पे जहाँ पे टो है उसकी जगह क्या लिख दूंगा, T minus seven plus five. Then ये कितना आ गया जो हमें निकालना था, x T plus five, T plus five convolution delta T minus seven is equals to कितना आ गया, एक्स टी माइनस टू, ठीक है। तो ये आ गया इसका आंसर। जब, जब भी कोई क्वेश्चन आएगा इसी टाइप से कर देंगे, ठीक है। यहाँ से हमने क्या देखा, अगर हमारे पास कोई भी को-, वो आता है, इसका मतलब यहाँ से एक जनरल वो फॉर्मूला लिख लो, अगर हम तुम्हें कभी भी ऐसे दिखे जनरल क्या आ गया, x T minus T naught convolution हो डेल्टा के साथ टी माइनस, इसको चलो ए कह दो, इसको कह दो बी, तो इसका, इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या किया हम दोनों, इन दोनों को ऐड कर दिया केवल डेल्टा के साथ, अ, करना तो, ठीक है, एक्स टी माइनस इन दोनों को ऐड कर देना, ठीक है, ये किसके इक्वल आ जाएगा, X T minus A minus B. यही काम किया हमने, ठीक है। अगर ऐसा कभी दिखता तो हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, X T minus A minus B, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।